दो तीन पॉइंट के लिए हम नाराज़ है। एक तो वीआरएस में होता है, आप वीआरएस में 25 साल के बाद में आप वीआरएस लेने की बात कर रहे हैं और तुरंत प्रभाव से आप पेंशन नहीं देंगे। आप बोल रहे हैं कि आप सुपरएनुएशन जब 60 साल होगा तब तक पेंशन देंगे। कोई बावन साल में अगर रिटायर करता है तो फिर उसको वीआरएस लेता है तो फिर उसको 60 साल तक इंतजार करना पड़ेगा। जो सरकार हमारे जितना मठाधीश बैठे हैं, एमपी एमएलए बैठे हैं, एक दिन के एमपी, वो तो ओपीएस चुनते हैं, तो हम भी ओपीएस चुनते हैं, तो वहाँ पे ऑप्शन नहीं रखा गया। अब यहाँ पे आने के बाद में एनपीएस रखो या तो यूपीएस रखो। एक देश, एक इलेक्शन, एक संविधान, आप तीन पेंशन की बात करते हो, एनपीएस, यूपीएस, ओपीएस, की गलत बात है ना।
एमपी हो, एक एमएलए हो, तीन चार पेंशन ले रहा है, फिर ओपीएस, यूपीएस नहीं, एनपीएस नहीं है, यूपीएस नहीं है, ओपीएस ले रहा है। उस समय इकोनॉमिक्स का क्या हाल है सोचिए। ये सब गुमराह कर रहे हैं हम।
हित में जो काम हो, होना चाहिए तो देश हित में ओपीएस है, न कि एनपीएस, न कि यूपीएस। और हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का छप्पन इंच का सीना है।
जब पूंजीवाद का प्रश्रय दिया जाता है तो गरीब गरीब होता है, अमीर अमीर होता है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं JANHit AWAZ. हमारे साथ हैं Indian railway movement for old pension scheme के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी सुशांत पांडा जी। पहले तो स्वागत है सर हमारे चैनल पे।
नमस्कार, स्वागत है।
सर, आप जिस तरह से ओपीएस की मांग कर रहे हैं, एनपीएस दी है लेकिन 2025 में यूपीएस देने की वादा कर रही है, जिसमें कर्मचारियों का 50 परसेंट निर्धारित किया गया है, उसको लेकर आप लोग ओपीएस की मांग ही क्यों कर रहे हैं?
जी, जो बात यहाँ पे देश भर चल रहा है, सरकार ने लास्ट बेसिक पे का 50 परसेंट दे रहे हैं, वो बात में मैं सहमत नहीं हूँ। बात सरकार ये कर रहे हैं कि आपका लास्ट 12 महीने का एवरेज का 50 परसेंट आपको लास्ट पे निर्धारित निर्धारित किया जाएगा और उसके ऊपर 50 परसेंट को आपको पेंशन दिया जाएगा। और साथ-साथ उसमें डीएनएस रिलीफ देने की बात कर रहे हैं, जिसको एश्योर्ड पेंशन कहते हैं। लेकिन उसमें सबसे बड़ी दुख की बात है कि कर्मचारी का कंट्रीब्यूशन के बारे में कुछ बोला नहीं जा रहा है। सरकार ये बोलते हैं कि आपको लास्ट बेसिक पे का 50 परसेंट आज पेंशन दिया जाएगा, आपको एश्योर्ड पेंशन दिया जाएगा, लेकिन उसके बदले में हमारा जो कंट्रीब्यूशन होता है उस कंट्रीब्यूशन को सरकार ने टेन परसेंट, टेन परसेंट सिर्फ मात्र दे रहे हैं और जो 90 परसेंट है वो अपने पास में रख रहे हैं। सरकार बोलते हैं कि आपको एक लमसम अमाउंट दिया, दिया जाता है। इसी के पक्ष में हम नहीं हैं। और ये जो यूपीएस आया है, पहले जो एनपीएस था, एनपीएस में बहुत सारे विसंगतियाँ था और सरकार पहले बोलते थे एनपीएस अच्छा है और एनपीएस अच्छे अच्छे को बोल के सरकार खुद ही बोले कि नहीं एनपीएस अच्छा नहीं है, अब उसमें कुछ परिवर्तन करना पड़ेगा। अब सब सरकार ने सिर्फ एक रूपांतीकरण मात्र किया, ट्रांसफॉर्मेशन किया है कि एनपीएस को यूपीएस के तरफ ट्रांसफॉर्मेशन किया, लेकिन हमारे मांग जहां पे था वहीं पे है। हम चाह रहे थे कि पुरानी पेंशन का लाभ हमें मिले, हमें लास्ट बेसिक पे का 50% मिले और हमारा अंशदान संपूर्ण रूप से हमें दिया। सरकार महंगाई भत्ता देने के लिए मना नहीं कर रहे हैं। बात ये हो रहा है कि हमारा कंट्रीब्यूशन की बात होता है तो यूपीएस में हम 2-3 पॉइंट के लिए हम नाराज हैं। एक तो वीआरएस में होता है, आप वीआरएस में 25 साल के बाद में आप वीआरएस लेने की बात कर रहे हैं और तुरंत प्रभाव से आप पेंशन नहीं देंगे। आप बोल रहे हैं कि आप सुपरएनुएशन जब 60 साल होगा तब तक पेंशन देंगे। कोई 52 साल में अगर रिटायर करता है तो फिर उसको वीआरएस लेता है तो फिर उसको 60 साल तक इंतजार करना पड़ेगा। 8 साल तक तो वो फिर बहुत ख़राब स्थिति होगी, फिनेंशियल बहुत ख़राब होगी। दूसरी बात, आपने बोले कि जो एम्प्लॉय का 25 साल सर्विस हो जाएगा, सर्विस के बाद आपको एश्योर्ड पेंशन दिया जाएगा, लेकिन 25 साल से पहले क्या है? क्या सभी कर्मचारी 25 साल कंप्लीट कर पाएंगे? ऐसे बहुत सारे सर्विस होते हैं जो कि आते हैं 40 साल में आते हैं, 38 साल में आते हैं, 37 साल में आते हैं, तो उनका तो 25 साल नहीं होगा, तो वो तो यूपीएस में नहीं रहेंगे। सरकार यहाँ पे बोलते हैं अगर यूपीएस में आप संतुष्ट नहीं होगे तो आपके पास में एनपीएस है, तो दो ऑप्शन रख लिए, एनपीएस और ओपीएस। तो एनपीएस और यूपीएस।
चलिए, तो
लेकिन बात ये होता है कि सरकार के पास वही एक ही पेंशन है, ओल्ड पेंशन स्कीम। जब एक एक दो हज़ार चार के बाद आया, सरकार वहां पे भी रखते हैं, एनपीएस जब लाए, चाहे एनपीएस लो या ओपीएस लो, तब तक तो सब ओपीएस चुनते। जो सरकार हमारे जितना मठाधीश बैठे हैं, एमपी एमएलए बैठे हैं एक दिन के एमपी, वो तो ओपीएस चुनते हैं, तो हम भी ओपीएस चुनते। तो वहाँ पे ऑप्शन नहीं रखा गया। अब यहाँ पे आने के बाद में एनपीएस रखो या तो यूपीएस रखो, एक देश एक इलेक्शन एक संविधान, आप तीन पेंशन की बात करते हो, एनपीएस यूपीएस ओपीएस, ये गलत बात है ना।
लेकिन एनपीएस में करीब बात किया जाए तो देश में 85 लाख लोग जुड़ चुके हैं।
जी।
आप उसको तो एनपीएस कहीं ना कहीं फ़ायदेमंद है, तभी तो 85 लाख लोग जुड़े हैं।
85 लोग जुड़े नहीं हैं, उनको कंपलसरीली जुड़ा गया है, उनको ऑप्शन रखा नहीं गया था। अब एक एक दो हज़ार चार के बाद अगर ऑप्शन रखते तो आप एनपीएस लोगे या ओपीएस लोगे, तो जरूर ओपीएस लेते। तो उन्होंने कंपलसरीली किया गया है कि आपको एनपीएस लेना ही पड़ेगा। वो गैजेट नोटिफिकेशन में आया, you have to take, bound रखा गया। वहां पे आप नहीं बोलेंगे कि 85 लोग, 85 लाख लोग आ गए, वहां पे तो रखा गया। जो भी कोई कर्मचारी, कोई भी आदमी अगर सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट में नौकरी करेगा, उसको एनपीएस लेना ही होगा।
चलिए, तो और लोग हैं। सर, क्या कहेंगे जिस तरह से एनपीएस सरकार दी, यूपीएस जो है वो कैबिनेट में पास हो गया है, 2025 में लागू भी कर दिया जाएगा, उसमें 50 परसेंट निर्धारण भी किया जा रहा है, फिर भी आप लोग ओपीएस को लेकर लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, मांग कर रहे हैं, क्या कारण है इसके बीच को समझाइए थोड़ा हमारे दर्शकों को।
बहुत अच्छा क्वेश्चन आप पूछे। तो एक मेरा एक तो बात है, सरकार ने तीन पेंशन रखा है, एक ओपीएस रखा है, एनपीएस रखा है, यूपीएस रखा है। तो सरकार क्यों ओपीएस ले रहा है? सरकार बोला है आर्थिक अवस्था ठीक नहीं है। तो जब एक एमपी हो, एक एमएलए हो, तीन चार पेंशन ले रहा है, फिर ओपीएस, यूपीएस नहीं, एनपीएस नहीं है, यूपीएस नहीं है, ओपीएस ले रहा है, उस समय इकोनॉमिक्स का क्या हाल है सोचिए। ये सब गुमराह कर रहे हैं हम लोग को।
आप कहना चाह रहे हैं कि कोई एक दिन के लिए एमपी एमएलए बनता है तो उसको ओपीएस मिलता है, और जो कर्मचारी 30 साल 50 साल अपने जीवन का क्रीम समय देता है उसे एनपीएस और यूपीएस दिया जाता है।
आप अच्छा क्वेश्चन, फिर भी अच्छा क्वेश्चन पूछे हैं। एक आदमी साठ साल तक वो नौकरी करेगा, साठ साल के बाद आप क्या कर पाएंगे? अब आपका घर में माँ बाप है, उनका साठ साल हो गया, वो क्या करेंगे? कुछ कर पाएंगे? किसके ऊपर भरोसा है? आपके ऊपर भरोसा है, उनका बेटा बेटी के ऊपर भरोसा है। तो अगर बेटा बेटी नहीं है तो किसके ऊपर भरोसा करेगा? ओपीएस के ऊपर भरोसा करेगा। यूपीएस नहीं कि एनपीएस नहीं, हमको ओपीएस चाहिए, हमारा मांग है ओपीएस, हमको ओपीएस दिलाइए।
चलिए, और एक हैं भाई साहब, क्या कहेंगे सर, अगर ओपीएस सरकार नहीं देती है, यूपीएस तो बजट जो है कैबिनेट में पास हो चुका है, 2025 में लागू भी किया जाएगा, आप लोग आगे क्या करेंगे फिर?
देखिए, आगे का अपना प्लानिंग ये है कि देश हित में जो काम हो, होना चाहिए, तो देश हित में ओपीएस है, न कि एनपीएस, न कि यूपीएस। और हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का छप्पन इंच का सीना है, तो लंबा फैसला ले सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। जहाँ तक ओपीएस बंद की गई थी देश की आर्थिक स्थिति के ऊपर, आज हम विश्व में विश्व गुरु की ओर तत्पर हैं, बढ़े जा रहे हैं बहुत लंबे रफ्तार से। तो ओपीएस ही देश हित में है, आर्थिक हित में है। और इंदिरा गांधी के बाद अगर कोई दमदार प्रधानमंत्री हम देखे हैं तो ये MODI जी हैं। तो ओपीएस ही बहाल ये करेंगे, छप्पन इंच का सीना है, भले उसका नाम वो Narendra Modi old pension scheme रख दें, उससे मतलब नहीं है, लेकिन जो हमारा दस परसेंट कटता है उसको जीपीएफ की मान्यता दे दें ओपीएस के जो बेनिफिट्स हैं वो हमें दे दें। और ये टोटली देश हित में ही है, देश के आर्थिक हित में है, देश पे कोई बोझ नहीं आएगा।
मो, MODI जी की आप बात कर रहे हैं, कह रहे हैं इंदिरा गांधी जी के बाद अगर कोई देखा गया है तो नरेंद्र MODI जी हैं।
हाँ
लेकिन MODI जी तमाम वादे करते हैं, जिसको तम, चुनावी जुमला कहते हैं, जैसे दो करोड़ प्रत्येक वर्ष रोजगार की बात करते हैं, हवाई चप्पल पहनने वाला हवाई जहाज में घूमने की बात करते हैं। अगर ओपीएस की आप लोग की मांग नहीं मानते हैं तो आप लोग का आगे का कदम क्या होगा?
देखिए, हमारी लड़ाई भारत सरकार से है, न MODI जी से है, न राहुल जी से है। जो गद्दी पे बैठेगा हमारा डिमांड उन्हीं से रहेगा। और जहाँ तक आप कह रहे हैं कि जुमले की बात, तो जुमला कौन नहीं कर रहा है? आज विपक्ष है, इस मुद्दे को लेके राजनीतिक मुद्दा कर रहा है, जुमलाबाजी जुमलेबाजी वो भी कर रहा है। अगर हम बिहार से बिलोंग करते हैं, बिहार से आपको स्टार्ट करते हैं, वहाँ एक राजनीतिक दल थी जिसने अपने मैनिफेस्टो में रखा कि पहली कलम से सरकार बनते ही पहली कलम से ओपीएस बहाल की जाएगी। जीत के भी आए वोट फॉर ओपीएस के मुद्दे पे, जिस विपक्षी दल को गाली दे रहे थे उनके साथ गठबंधन में आ गए, ठीक, ओपीएस का मुद्दा भूल गए। जब सरकार गिरी, अलग हुए, तो विधानसभा में उन्हीं का पहला वक्तव्य था कि कर्मचारियों को ओपीएस बहाल कीजिए। पहला कदम, पहला कलम जो उनका था, शपथ लेने के बाद उप मुख्यमंत्री भी रहे हैं वो वो बिहार के उप मुख्यमंत्री भी रहे हैं, लेकिन पहला कलम उस समय नहीं मिला। फिर आते हैं हरियाणा में, यहाँ भी एक उप मुख्यमंत्री थे, पहली कलम से बहाल कर रहे थे, सरकार के साथ बने, पहली कलम नहीं मिली, अलग हुए तो कर्मचारियों को ओपीएस बहाल कर दीजिए। फिर आते हैं यहाँ जहाँ हम लोग खड़े हैं, नहीं दिल्ली में एक सरकार थी, ईमानदार सरकार है, आज भी बहुत ईमानदार सरकार है, उसने विधानसभा में विशेष अधिवेशन बुला के ओपीएस बहाल की। उसके बाद कहा कि फाइल एलजी के पास है। अब ये खेल आप देखिए, यहाँ बहाल होगी दिल्ली में, फाइल एलजी के पास है, पंजाब में उनकी सरकार बनी, ओपीएस बहाल नहीं हुई, उनकी खुद की सरकार है, वहाँ एलजी फेलजी का कोनो रट्टा ही नहीं है। गुजरात गए, मैनिफेस्टो में ओपीएस बहाल करेंगे, कितना घुमाओगे यार।
आप कहना चाहते हैं कि जो भी राजनीतिक पार्टियां हैं वो सिर्फ चुनावी जुमला करती हैं, देश हित में और जो देश के नागरिक हैं उनके हित में कोई उनका मैनिफेस्टो काम नहीं आता।
बिल्कुल। देखिए, उनको राजनीति करनी है, वो उनका काम है, उनकी ड्यूटी है, वो अपनी ड्यूटी ईमानदारी से कर रहे हैं। हमारी ड्यूटी है कि अपनी नौकरी करने के बाद अपने फ्यूचर को सुरक्षित रखें, तो फ्यूचर सुरक्षित ओपीएस में है।
आप लोग को उम्मीद है MODI जी से?
भारत सरकार से।
चलिए चलिए सर, आपसे लास्ट क्वेश्चन हमारा होगा कि आप हमारे चैनल के माध्यम से आ, देश की जनता को क्या संदेश देंगे?
जी। जी, आपके JANHit AWAZ के माध्यम से हम पूरी भारतवर्ष के जनता से एक बात रखेंगे, आप ज़रूर सोचिएगा ज़रूर। सरकार बोलते हैं टेन परसेंट एम्प्लॉय का कटेगा और उसको टेन परसेंट एम्प्लॉयर का कटता था, फिर उसको बढ़ा के चौदह परसेंट किए, अभी हाल ही उसको एटीन पॉइंट फाइव परसेंट कर रहे हैं। ये एटीन पॉइंट फाइव परसेंट जो गवर्नमेंट का कंट्रीब्यूशन है वो आता कहाँ से? आज सभी माहौल में है कि सरकारी कर्मचारी को बारे में दो बात रखते हैं, लेकिन ये बात हर कोई सिटीजन जानना चाहिए कि ये 18.5 जो गवर्नमेंट देते हैं, गवर्नमेंट का तो कोई कोष नहीं होता है, रेवेन्यू कहाँ से आता है? हमारे इनकम टैक्स से आते हैं और साधारण जनता का इनकम टैक्स से आता है। साधारण का जनता का पैसा 18.5 परसेंट कहाँ जाता है? कॉरपोरेट सेक्टर में जाता है। तो यहाँ पे कॉरपोरेटाइजेशन हो रहा है, पूंजीवाद का प्रश्रय दिया जा रहा है। जब पूंजीवाद का प्रश्रय दिया जाता है तो गरीब गरीब होता है, अमीर अमीर होता है। तो ये आज आपके आवाज़ के माध्यम से हम सभी जन जन तक ये बात पहुंचाना चाहते हैं, एनपीएस अच्छा नहीं है, ये एम्प्लॉय के लिए घातक नहीं है, सिर्फ एम्प्लॉय के लिए घातक नहीं है, हर कोई सिटीजन के लिए घातक है। हमारा पैसा जाके शेयर मार्केट में लगेगा और साथ साथ 18.5 परसेंट वो भी शेयर मार्केट में रहेगा, जो कि 18.5 परसेंट सभी सिटीजन का पैसा है। तो इसी के लिए सिटीजन समझना चाहिए कि एनपीएस को वो भी विरोध करना चाहिए, यूपीएस का वो भी विरोध करना चाहिए, क्योंकि उनका खिदमत में हम सेवा करते हैं, तीस साल सेवा करते हैं, और उनको सोचना चाहिए कि सरकारी कर्मचारी जब पैंडेमिक पीरियड में, कोविड पैंडेमिक हुआ था, कोई घर से नहीं निकल रहे थे, इन लोगों ने अपना जान को कुर्बानी दे के रेलवे एम्प्लॉई है, सभी एम्प्लॉई काम किए थे। अब उनका जब बुढ़ापे आता है, उनका बुढ़ापे के साथ सारे सिटीजन भी खड़ा होना चाहिए और सरकार को वो भी अपील करना चाहिए, विनम्र अपील करना चाहिए। विशेष करके ये जो कर्मचारी हैं वो पुरानी पेंशन के लिए सिर्फ तो मांग मांग रहे हैं और सार बोल रहे हैं कि हमारा तीसरा इकोनॉमी होने जा रहा है। आप तो तीसरा इकोनॉमी का बात कर रहे हैं वर्ल्ड में, और पुरानी पेंशन देने में आपको क्या दिक्कत होगा? और 18.5 सिर्फ पे आप कंट्रीब्यूशन कर रहे हो ना, 18.5 परसेंट जो कंट्रीब्यूशन करते हो, अगर उसको नहीं करेंगे, हमें 15 साल के लिए पेंशन देने में कोई दिक्कत नहीं रहेगा। सरकार को एक बार सोचिए।
चलिए, शुक्रिया सर आपका।
धन्यवाद।
तो ये वही कर्मचारी हैं देश भर के जो कोविड काल में जब कोरोना आया था तो कोई घरों से नहीं निकलता था, लेकिन इनके सर पे मजबूरी होती थी क्योंकि ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय होते थे और वो लगातार लोगों के बीच में जाकर काम करते थे। और जब आप रिटायरमेंट के बाद ओपीएस की मांग कर रहे हैं तो सरकार इन्हें झुनझुना यूपीएस समा रही है। उसको लेकर देश भर में जो कर्मचारी है विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं कि उन्हें ओपीएस ही चाहिए, NPS no NPS no UPS, only OPS.
आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। शुक्रिया।